Hello students, हम Electrostatic Potential and Capacitance Chapter का study शुरू कर रहे इस वीडियो से इस वीडियो में हम पहले एक 5 मिनिट Potential Energy के बारे में Recap करेंगे Revisit करेंगे जो आप पहले से पढ़ चुके है Gravitational Spring के cases में Potential Energy वो क्या होता है एक Revisit करने के बाद उस Knowledge को हम एक Charge का Potential Energy या फिर Electrostatic Potential Energy के साथ Relate करेंगे वो कैसा होता है देखेंगे कैसे Similarities है वो क्या है और फिर इस से Related कुछ Examples करेंगे ऐसा कुछ इस वीडियो का अपना Plan है ठीक है अभी मैं बोल रहा हूँ Work is Done Against a Force क्या मतलब है इस चीज़ का अगर कोई Force नहीं है तो मेरे को Work करने की सब्रत पड़ीगी क्या देखो माल लो एक Block है एक Block है यह पूरा का पूरा Full Smooth है यह पूरा का पूरा Full Smooth है और कोई Air Resistance वेगरे कोई Force नहीं कर रहा है अभी मैं यह Force लगाने वाला हूँ External Force इसको External Force बलेंगे यह मैंने External अपना Force लगाए अब क्या अगर यह Full Smooth है अपोस करने वाला कोई नहीं है कोई A-Pos करने वाला है नहीं यहां पे अपोस करने वाला कोई Force है नहीं तो मेरे को Force लगाने की सचमें जरुरत है अगर full frictionless surface है तो मेरे को force लगाने के जरुरत नहीं है हावा का छोटा सा भी कुछ आया तो भी वो full अपना motion शुरू कर देगा अगर मान लो मेरे को किसी भी चीज को उठाने के लिए अगर यहाँ पर पहले वाले example पर यहाँ पर friction अपोस कर रहा है तो मेरे को ताकत लगानी पड़ेगी तो मेरे को ताकत लगानी पड़ेगी इस friction को overcome करने के लिए अगर इसको move करना है work करना है और कुछ displacement करनी है यह वाले इस चीज को यहाँ से यहाँ तक लेके जाना है करानी है मेरे को तो अब मेरे को फोर्स लगाने की ज़रूरत है क्योंकि फ्रिक्शन अपोस कर रहा है तो अगर फ्रिक्शन नहीं होता कोई अपोसिंग फोर्स नहीं होता तो मुझे फोर्स लगाने की ज़रूरती नहीं पढ़ती डिस्प्रेस्मेंट करने के लिए तो मेरा व पे लेके जाना है। मैं अपने हाथ से ऐसा ग्राउं पे आगता हूँ और कोई चीज को उपर लेके जा रहा हूँ हमको पता है कि हम वर्क करते हैं इसको उपर लेके जाने के लिए लिए राईट सिर्धाननकों क्यून सा फोर्स है नीचे कोई force लगाने की जरुरत नहीं थी, कोई work करने की जरुरत नहीं थी, right? एक spring को खिषता हूँ मैं, right? work करता हूँ, वो natural length से कितना displacement हुआ है, वो into कितना force लगाया है, क्यूंकि spring force है, spring उसको अपने तरफ restore करने के कोशिश कर रहा है, अपना natural length में जाने की गोशिश कर रहा है, उस spring force के against काम कर रहा हूँ मैं, तो जब भी मैं work करता हूँ, तो किसी तो भी force के against करता हूँ, right? तो work दो type का बनता है, एक तो मैंने जो external force लगाया, so work done by external force एक होगा, right? इस case में अगर friction के अलावा कुछ और consider नहीं करते है, तो there will be opposing work done by friction, a friction force के लिए into displacement, ये work done होगा, ये work done होगा, तो एक external work done होगा, और एक work done by this friction force होगा, right? यहाँ पर mg के case में, right? एक work done by gravity होगा, एक work done by gravitational force होगा, और एक work done by external force होगा, external work done होगा, right? external work done होगा, correct? अभी ये दोलों एक दुसरे का उल्टा रहेंगे, अगर हम बाकी के सारे forces ignore करते हैं, सिर्क दो ही forces है, तो work done by external force will be opposite of work done by gravity, they will be equal and opposite in sign, क्योंकि external force के case में क्या हो रहाए? displacement मानलो नीचे से उपर हो रही है, तो external force और मेरा displacement एक ही direction पे है, theta 0, fs cos theta, एने fs cos 0, एने positive fs, right? external force into displacement, mg की case में mg नीचे के तरफ रहेगा, लेकिन displacement उपर हो रहा है, right? displacement उपर हो रहा है, तो इस case में जो theta बनता है, वो 180 होता है, cos theta होता है, minus 1, एने ये minus mg s हो जाएगा, एने external work भी mg se है, अगर मैं सिर्फ उसको slowly लेके जा रहा हूँ, उसकी kinetic energy change नी कर रहा हूँ, just overcome कर रहा हूँ, gravitational force को, right? slowly, एक्दम slowly लेके जा रहा हूँ, तो मेरा, equal रहेंगे दोनो, right? अगर accelerate किया तो फिर वो अलग हो जाएगा, फिर total energy, total work done, देखना पड़ेगा फिर, ठीक है, complicated नहीं करते हैं, हम revisit कर रहे है, right? ऐसा होता है, so work is done against a force, और हम दो ही force अगर consider करेंगे, तो external force और, दूसरा opposing force का work done, equal and opposite sign होगा, ठीक है? तो work is always done against a force, दूसरा point में ने कहा लिखा है, work can be conservative और non-conservative, अब ये क्या है, देखो, मैंने कितना, दो-तिन example लिये, मैंने एक तो gravity का लिया है, gravity का लिया है, एक ये friction वाला surface का लिया है, और एक बोलते-बोलते, मैंने spring भी बोला था, natural position से, अगर उसको extend कराना है, या compress कराना है, तो भी force लगता है, क्यूंकि opposing force है, spring force, right, spring force, अब ये तीनों force में अगर देखा जाए, तो चलो conservative, non-conservative क्या बोलते हैं, देखो, ये तो तीन force मैंने example लिये, उसमें जो gravitational force है, वो conservative है, जो spring force है, वो conservative है, और जो frictional force है, वो non-conservative force है, अभी इसका मतलब क्या, conservative force जो है, उसमें work time जो होता है, वो path पे depending करता है, independent of path होता है, कैसे, चलो एक example लेते हैं, मान लो ये मेरा ground है, और इस ground से मैंने, इस ball को, उपर लेके गया, ऐसा हाथ से पकड़ की उपर लेके गया, मान लो यहां तक लेके गया, यहां तक लेके गया, ठीक है, अब मैं इसको वापस नीचे लेके आया, देखो एकी line में है, लेकिन दिखना चाहिए इसके लिए मैं, इसको ऐसे निकालता हूँ, यहां से वापस इधर आया, मान लो मैंने पहले इसको 50 मिटर उपर लेके गया था ज़्यादा हो गया ना मेरी हाइट कितनी ठीक है पैसे तो भी लेके गया मैं इसको 50 मिटर उपर ठीक है चलो 5 मिटर कर देते है तोड़ा रियरेस्टिक रहते है इसको 5 मिटर उपर लेके गया और माल दो इसको वापस पाच मीटर से वापस नीचे लेके आया चलो दो मीटर नीचे लेके आया चीक है तो मैं इसको पाच मीटर उपर लेके गया और वापस उसको दो मीटर लेके नीचे लाया यह मेरा इनिशियल पोजिशन था और यह मेरा फाइनल पोजिशन है final position है अभी मेरा work done कितना होगा मालो इसका mass है 1 kg चीक है और यह height ऐसी है तो work done by gravity calculate करते है हम लोग potential energy discuss कर रहा है potential energy is work done against conservative force in this case work done against gravitational force which will be equal to work done by gravitational force का negative अभी थोड़ी दिर पहले देखा तो work done by gravity निकाल दूँगा उसको अगर minus कर दूँगा तो that will be work done by external force and work done by external force is stored as potential energy which is told to change in potential energy ठीक है work done by gravity क्या रहेगा इस case में देखो work done by gravity रहेगा gravitational force पहला जर्नी पहला जर्नी मालो A से B and B से C ऐसा है मेरा A initial position है C final है तो A to B जो work होगा right A to B plus work done B to C जब नीचे लाया तब जो A to B work होगा वो क्या होगा M G नीचे के तरफ A to B जब जा रहा हूँ मैं जब A to B जा रहा हूँ तो यहाँ पर M G नीचे के तरफ है force gravitational लेकिन मेरे displacement उपर हो रही है पाच मीटर की right work क्या होता है right Fs cos theta right यहाँ पर theta क्या है M G नीचे right M G नीचे और S उपर लेखो हमेशा angle जब find करना है न दो इसका vector का तो उनकी पूच साथ में जोडते है उनकी पूच साथ में जोडते है तब वो angle मिलता है 180 है 180 डिग्री है right तो मेरा work done cos 180 minus 1 होता है और मेरा work done जो आएगा AB वाला वो आएगा M G मेरा force और मेरी displacement 5 meter और मेरा cos theta minus 1 right M कितना है 1 और G और यह आजाएगा मेरा AB वाला जो work है वो minus 1 minus 1 mass into G right into 5 displacement minus 5 G मेरा वो work हैगा right plus अब जब मैं B से C जा रहा हूँ B से C जा रहा हूँ अब मेरा M G भी नीचे है और work done भी आने क्या होता हो force भी नीचे है और displacement भी नीचे है अब अगर मैं इनके पूछ साथ में जोड़ू दोनो vector के तो उनके भीच में angle 0 होगा cos 0 is 1 अब मैं detail में नीचे लिखता हूँ but cos 0 is 1 आने मेरा M G into displacement तो ये 2 G आएगा M 1 है तो 2 G आएगा 2 M G displacement तो M 1 है तो 2 G आने मेरा आया minus 5 G plus 2 G minus 3 G ये हो गया है मेरा work done by gravity work done by external force क्या लिखू मैं work done by external force जो आएगा मेरा वो आएगा 3 G opposite right 3 G इसका मतलब मेरा change in potential energy क्या हुआ change in potential energy is work done by external force right or negative of work done by opposing force तो मेरा change in potential energy आएगा 3 G या फिर जो total work done आया वो इतना आया minus 3 G by gravity total work done by total work done by मेरा ये जो external force आएगा वो आएगा 3 G right अब मैं क्या करता हूँ इसी ball को ground से ये उपर जाएगा फिर नीचे आएगा उससे अच्छा मैं क्या करता हूँ इस 1 KG को डायरेक्ट उपर लेके जाता हूँ 3 मीटर right अभी भी वही हो गया ये ground से 3 मीटर पे था पहले के case में right अभी भी ये ground से 3 मीटर ही है ये मेरा initial final position सेम है अभी मैं A से direct C लेके गया अभी भी मेरा initial position और final position वही है जो इस case में था पहले वाले case में था अभी भी वही है right तो अभी मेरा क्या आएगा total work done ठीक है A की आएगा अभी total work done ये एकी चीज़ है total work done by gravity gravitational force तो वह आएगा minus mg s right क्योंकि mg नीचे है और मैं उपर लेके जा रहा हूँ मैं उपर लेके जा रहा हूँ s और mg तो हमेशा vertically download सी होता है right तो minus mg s इसका वज़न कितना बोला था हमने एक किलो g तो g है और s अभी 3 मीटर है तो minus 3 g same आया आप करके देखो आप उपर जाओ और उपर जाओ नीचे आओ और उपर जाओ final position initial position same रखो आपको same मिलेगा यह तो मैं सिधा vertical बोल रहा हूँ आप कोई और भी path follow करो projectile type path follow करो वही आएगा वही आएगा right so total external work done हो जाएगा मेरा इस case में 3 g right फिर से change in potential energy आएगा 3 g तो यह वाले जो है right total work done so total work done is independent of path path से कोई फरक नहीं पड़ता है total work done is independent of path उसको बोलते हैं यह शाह दिखनी रहा होगा right so change in potential energy is equal to 3 g right correct तो total work done is independent of path taken ऐसे जो forces होते हैं इनको बोलते है conservative forces आपका spring में भी वही होगा right spring की यह natural मैं spring को calculate नहीं करूँगा लेकिन ऐसी explain करूँगा यह spring का natural length है अब मैंने force लगा गया इस spring को मान लो बढ़ा दिया इतने से x extension किया मैंने s extension किया right तो work done क्या होगा इस case में नहीं हमको वापस भी लाना पड़ेगा हमको change in position दिखाना है right तो मान लो यहां से इतना extend किया मैं तो यहां पे potential energy चलो दूसरी इसमें लेते हैं तो यहां पे potential energy यहां पे work done कितना होगा work done by external force यह मैंने external force लगा कि इसको extend किया तो मेरा जो work done by external force होगा right वो होगा external force into displacement x right work done by spring force क्या होगा सीधा इसका opposite बाकि सब ignore कर रहे right वो हो जाएगा minus fx f external into x बड़ा बड़ा work done क्या होगा right हमको पता है spring force होता है minus kx right minus kx होता है यह right k spring constant होता है आप पढ़ चुके होगा अर्वी में तो work done यह तो force हो गया और into displacement right यह ऐसा हो गया तो force minus kx और यह लगा दिया मैंने तो minus इसको integrate करेंगे तो half kx square आता है right half kx square आता है आप directly यह यह नहीं कर सकते it's not a constant force तो half kx square आएगा right half kx square आएगा ठीक है तो position की उपर depend नहीं करता अभी आपको दिख गया की x की उपर depend करता है work done right तो आप इधर से इधर गये फिर इधर से इधर आए फिर इधर से इधर गये और फिर इधर से इधर आए as long as मेरी यह value same है तो मैंने कौन सा भी रास्ता लिया फरक नहीं पड़ता है मेरा potential energy x cube पर depend करता है right work done right is independent of path taken ऐसे case को हम बोलते है जो conservative होता है उसमें mechanical energy के प्लस पी इ conserve होती है constant होती है कोई भी position पे ले लो मतलब क्या है मतलब यह है कि जब यह ball यहाँ पे था देखो जब मान लो यह h equal to zero हम generally ऐसे cases में जो जहाँ पे earth के surface में छोटे से distance पे जो ball उपर नीचे फेकते हो या फिर कुछ करते हो छोटे मोटे day-to-day objects में हम ground को h equal to zero का point पकड़ते है gravitational potential energy ground में zero है पकड़के चलते है right क्योंकि potential energy एक relative चीज है right किसी को नहीं पता हो real में zero का है तो हम पकड़के चलते है right spring में उसका जो natural length है यहाँ पर P zero पकड़के चलते है right जो ball उपर फेकने का against gravity है ground पर edge पकड़के चलते है जब हम gravitation chapter पढ़ेंगे जब बड़े-बड़े objects और लंबे-लंबे distance लेखेंगे तब infinity में zero पकड़ेंगे लेकिन अपना day-to-day life में हम h equal to zero ground पर पकड़ लेते है right तो h equal to zero आप यहाँ पर पकड़ोगे right तो फिर यहाँ पर मेरे पास potential energy zero था तो kinetic energy कुछ रहेगा right अब जैसे जैसे मैं उपर जाओंगा potential energy बड़ेगा उसका लेकिन kinetic energy गम होगा right फिर मैं तो फिर मैं यहाँ पर मानलो center में आ गया तो MGH जो है मेरा potential energy वो आधा हो जाएगा तो बक्की आधा kinetic energy होगा तो K E plus P E constant रहता है आप पता है आपको रहेगा सेम इसका भी right जब यह full अपना extreme end पे जाएगा spring right तब उसके उपर potential energy maximum होगा kinetic energy zero होगा क्योंकि वो रुख जाएगा वहाँ पे आप उसको यह करो स्खीचो और छोड़ दो तो वो oscillate करना शुरू करेगा तो एकदम यह वाले point पे उसका potential energy zero होगा right यहाँ यह वाले potential energy max होगा यहाँ पे यहाँ पे potential energy zero हमने पकड़ा है relative होता है यहाँ पे हमारा zero natural link वाला है यहाँ पे P zero होगा लेकिन फिर वो सारा P जो इधर maximum P था K zero था यहाँ का सारा P यहाँ पे K में convert होगा है इस पे maximum speed वाला maximum K वाला position होगा है यहाँ पे P zero है लेकिन दोनों का addition वहीं रहेगा बीच में कहीं पकड़ोगे यहाँ पे कहीं पकड़ोगे तो इसके पास K भी रहेगा P भी रहेगा लेकिन दोनों का addition उतना ही रहेगा जितना यहाँ पे P था या फिर यहाँ पे K भी था तो यह conserve होती है mechanical energy friction में नहीं होता है इस spring में अगर आप एक block लगा दो ऐसा मालो यह surface है और यह block है यह उसका natural length था यहाँ पे P equal to zero है यह full friction वाला है यह full rough surface है क्या लगता है भी आपको आपने कुछ force लगाया इसको इतना extend किया इसको पकड़ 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 के यहाँ पे लेके आए यहाँ पे लेके आए जो भी आपने external work done किया सब potential energy करके store होगा आपने इसको छोड़ दिया क्या लगता है इधर का सारा का सारा potential energy यहाँ पे केई बनेगा नहीं बीच में friction खा जाएगा थोड़ी energy heat के friction होगा गरम होगा heat के form में चली गई वो चली गई वापस नहीं आए इसको recover नहीं कर सकते है mechanical energy conserve नहीं होगा friction क्योंकि एक non conservative force है तो आपको conservative force non conservative force इससे related के ही है conservative force के against वाला work done ही heat PE करके store होगा friction वाले इस case में अगर PE store भी हो रहा है इस case में PE store भी हो रहा है वापस मालो यह गया वापस इधर गया friction कम था इसके लिए वो आना जाना कर रहा है लेकिन उसका फिर यह range कम होते जाएगा क्योंकि friction में थोड़ा बहुत energy waste होता रहेगा तो potential energy next time next to next time जो potential energy store होगा मालो maximum end पे वो conserve नहीं होगा क्योंकि कम हो गया वो चला गया friction में conserve नहीं होगा तो conservative में ही यह जो दोनों properties है यह सिर्फ conservative में लगते है यह conservative forces के properties है right conservative forces के properties है work done against conservative force work done against conservative force friction भी था और वो move भी कर रहा था तो सिर्फ conservative force के against जो displacement होगी into that force उतना ही potential energy store होगा बाकि friction में उड़ गया next time वापस कम होगे friction में उड़ गया फिर जो conservative force के against में work होगा उतना ही ठीक है अगर multiple है तो मैं यहाँ पे दोनों ले रहा हूँ right PE is relative एक जगह पे relative पकड़ लेते हैं हम जो अपना gravitation के against work करते है day to day objects में not बड़े बड़े objects right उसमें हम ground पे zero पकड़ते है right जब बड़े बड़े objects लेंगे infinity में zero पकड़ेंगे spring हम उसका natural length पे zero पकड़ते हैं जब electrostatic पड़ेंगे तब हम infinity में zero लेंगे right relative है electrostatic force जैसे spring और gravitational right यह सारा तुमारा intermolecular यह सारा जैसा conservative है वैसा ही electrostatic force भी एक conservative force है और वर्ग डन अगेंस्ट electrostatic force भी potential energy करके store होगा किस में store होगा चार्ज में potential energy चार्ज करहेगा चार्ज में store रहेगा और कितना रहेगा work done against electrostatic force अभी हमने थोड़ा सा relate किया इसको पहले potential energy क्या है conservative force क्या है फिर हमने बोला कि हाँ electrostatic conservative force है तो उसके against में काम किया हुआ भी potential energy करके store होगा charge में ठीक है अभी हम electrostatic के साथ इसको relate करेंगे तो electrostatic force conservative है तो अभी मैं एक example लेता हूँ मान दो ये एक charge है एक charge है plus q तो इसकी वज़से ऐसी electric field रहेगी ऐसी full radial outward एक ही charge लिए है मैंने simple रखने के लिए but multiple charge का field होगा उसमें भी होगा उसके against भी काम करेगा तो भी external force का work done will be stored as potential energy हम simple case लेते है एक charge लेते है plus q जो multiple charges है field है, dipole है उनके calculations, formula वो सब अगले videos में आएंगे अभी हम सिर्फ relate कर रहे है potential energy का concept को इसके साथ तो ये plus q charge है मान लो यहाँ पे मैं एक charge लेके इसकी वज़से ऐसी field रहेगी रेडियल मान लो मैं एक plus q charge को लेके आया अब होगा क्या electrostatics में आपने पढ़ा जब similar है, दोनों positive है तो ये उसको repel करेगा रुको मैं ये उसको repel करेगा ये उसको repel करेगा force ऐसा लगेगा force on this test charge जनरली हम इसको test charge बोलते हैं न ये field is plus q कहा है और ये guest है test charge इस test charge के उपपर force ऐसा लगेगा ऐसा लगेगा repel करेगा ये होगा electric force ऐसा लगेगा या फिर मैं इसको ऐसे निकालता हूँ ये उसको electric force ऐसे लगेगा electric force ऐसे लगेगा अभी अगर मैं external force लगाता हूँ अभी इस तरह से लगाता हूँ कि मेरा net force zero हो ये exactly equal to electric force मैं ऐसा कैसे करूँगा मैं बहुत ही slowly करूँगा ये charge को accelerate नहीं करूँगा charge के उपर उतना ही force लगाँगा जितना ये plus q ने उसको repel किया है ये बहुत slowly move करूँगा उसको बहुत slowly move करूँगा net force zero होना चाहिए उसका no change in kinetic energy होना चाहिए क्योंकि मैं अगर आप kinetic energy change कर रहे हो आइक्सेलरेट कर रहे हो velocity बढ़ा रहे हो तो ठीक है फिर वो आपको वो करना पड़ेगा total work done total change energy हम लोग एक simple case लेते हैं सिर्फ potential energy पर focus करते हैं तो मैंने kinetic energy change ना करते हुए एक्तम धीरे धीरे net force zero होगा इस तरह से उसको थोड़ा सा displace किया थोड़ा सा displace किया ठीक है माल लो मैं उसको इस force के against में था थोड़ा सा displace किया मैंने इसको यहां से यहां लाया यह होगी मेरी displacement s मान लो ठीक है तो what will be work done by external force work done will be external force by external force will be क्या होगा है मेरा f external into this s f external into s dot product in का fs cos theta right cos theta क्या होगा दोनों की पूछ जोड़ दो right मेरा external force यह जो है यह ऐसा है और मेरी displacement भी ऐसी है दोनों की पूछ अगर जोड़ दो तो overlap होंगे angle 0 होगा cos 0 is equal to 1 मतलब f external into s यह होगा मेरा work done by external force work done by external force is done against conservative electrostatic force right work done by external force against conservative force is stored as potential energy तो इतनी potential energy store हो जाएगी change in potential energy change in potential energy इतनी हो जाएगी right और इसको मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ minus of work done by electric force work done by अच्छा e for external electric e l e लिख देता हूँ electric force work done by electric force जो है उसका minus जो होगा वो change in potential energy होगा मतलब मेरी potential energy मालो इस चीज़को मैं बोलता हूँ a position इसको बोलता हूँ b position मेरा initial position a है final position b है potential energy at final position minus potential energy at initial position u final minus u initial is equal to right change in minus of electrostatic force into displacement right और हमको electrostatic force क्या पता होता है पता होता है के q1 q2 by r square right 1 upon 4 by epsilon not q q upon s का square right यह होगी मेरी potential energy change in potential energy अगर यह force का value पता है तो ठीक है that force into positive work done by external force is stored और negative of work done by conservative force जिसके against में काम किया conservative force के against में काम करोगे तभी आपका store होगा potential energy ठीक है ठीक है यह सारा part detail में अगले वीडियोस में देखना ही है मुझे सिर्फ आप इस बार potential conservative, non conservative इनके साथ वो potential energy को relate करना था ठीक है और generally हम infinity में 0 पकड़ते है infinity में 0 पकड़ते है right so work done by external force क्या होगा change in potential energy और final minus initial अगर net force 0 है यह मैंने kinetic energy change ना करते हुए दीरे दीरे लेकी गया work done by electric force क्या होगा उसका उल्टा उसका उल्टा ठीक है अगर against में किया है वो एक standard scenario पकड़के चलो जैसे जैसे फिर अगले वीडियोस में रेखेंगे हम उसके variations कौन प्लस कौन माइनस कैसे होता है पी एक relative है infinity में 0 पकड़के चलो हमको पता नहीं किदर 0 है infinity में 0 पकड़के चले अगर infinity मेरा initial position है तो फिर work done by external force from initial to final position तो potential energy of charge Q को मैं कैसे define करूँ राइट work done by external force in bringing charge from initial position to final एन वो point infinity to that point ठीक है तो ये overall अपना idea हो गया कि potential energy क्या है अभी कुछ examples करते है examples से और clarity आजाएगे ठीक है चलो पहला example if there is no charge in space right ये वाला space नहीं ये एक ऐसी जगह एक ऐसा ही कोई region this is some region right if there is no charge in a region electric field है नहीं यहाँ पे ये जो plus q था ये वाला है नहीं यहाँ पे कोई field ही नहीं है ऐसी वाली situation है कोई field ही नहीं है right then what will be change in electrical potential energy of test charge brought from infinity to this point हमने एकदम पहला ही point पकड़ा मैं work करता हूँ तो किसी force के against में करता हूँ अगर oppose करने वाला opposing force ही नहीं है अगर opposing force ही नहीं है opposing force absent है यहाँ पे opposing force ही नहीं है तो मेरे को work done करना ही नहीं पड़ेगा zero हो जाएगा मेरा work done अगर work done zero है तो potential energy में कोई change नहीं होगा potential energy में कोई change नहीं होगा work done by external forces stored in change in potential energy यहाँ तो work done हुआ ही नहीं है क्योंकि oppose करने वाला कोई force ही नहीं था है ना zero यह वाला देखो which of below statements are correct या थोड़ा वीडियो pause करके सोचो काफी यह ने positive negative सब किया है तो थोड़ा सा clear हो जाएगा ठीक है शालो मानलो आपने किया work done by external force against conservative force is equal to change in potential energy ठीक है यही है yes external work done against conservative correct है पहला वाला यह तो definition है क्या बोड़ास को हाँ definition ही बोलो change in potential energy का work done by conservative force is equal to negative of change in P yes extended scenario में ठीक है इसका देखेंगे variations बट हाँ है छीक है if field is due to positive charge potential energy of a test charge is positive test charge को हम हमेशा positive लेते है test charge हम positive लेते है देखो field का जब study किया था right if a field is due to positive charge potential energy of a test charge is positive if it is move from infinity yes correct क्योंकि इस case में क्या होगा इस case में होगा ऐसा यह plus q जो है इसका जो field रहेगा ऐसा radially outward रहेगा right ऐसा रहेगा और अगर मैं plus q यहाँ पे लाता हूं similar यह उसको repel करेगा तो against infinity यहने मैं को ऐसा force लगाना पड़ेगा यहने against this force काम करना पड़ेगा तो हाँ भी positive रहेगा correct यह भी correct है if field due to negative charge if field due to is due to negative charge यहने मेरी field minus q की है यह ऐसी ऐसी तो field कैसी रहेगी अंदर खीचा चलाएगा कोई भी इस field में right of a test charge is positive if field due to negative if field is due to negative test charge then next sentence potential energy of a test charge is positive क्या इस किस में potential energy positive रहेगी क्या work done by external force against conservative force positive रहेगा work done कैसे करेंगे हम right work करना ही नहीं पड़ेगा मेरे pay work होगा अगर मैंने force लगाया तो kinetic energy change हो जाएगा और वो फिर अलगी हो जाएगा हुई और मेरे को कोई खीच रहा है right इस case में अगर मेरे pay महनत हुई मेरे को force लगाने की जरूरती नहीं है उल्टा मैं ना हिलू इसके लिए force लगाना पड़ रहा है equilibrium maintain करने के लिए force लगाना पड़ रहा है तो work done is negative यह वाला देखते है what will be change in electric potential energy of a charge cube brought from position A to position B without changing के इन below cases दो cases है case 1, case 2 चलो इसको case 1 बोलते है इसको case 2 बोलते है तो case 1 में क्या होगा change in potential energy चाहिए मुझे मुझे delta U चाहिए अब देखो इस case में दोनों positive positive है यह इसको repel करेगा तो मुझे इसको A से B को लाने के लिए external force लगाना पड़ेगा इस direction में उसका repulsion को without changing की आने repulsion के exactly ultra electric force का exactly ultra राइट यह क्या हो गया मेरा delta U जो होगा राइट इस work done by external force is equal to delta U या फिर मेरा change in यह जो है negative of work done by electric force ठीक है electric force क्या है negative of electric force क्या हैगा यहाँ पे हम लोग क्या बोलते है 1 upon इसको K लिखता हूँ है K 1 upon 4, 5, epsilon, not K Q1, Q2 upon S का square तो यह आजाएगा मेरा minus K into Q है 1 कुलम यह उपर एक common values देके रखे हैं मैंने 5 कुलम और यह है 5 meter का square हैंने 25 which is 5 right minus K by 5 ऐसे कुछ तो आएगा मेरा change in potential यह तो force होगा न into distance कोन करेगा into 5 into 5 तो बराबर minus K इतना आया minus K इतना आया तो मेरा change in potential energy क्या आएगा minus 9 into 10 raise to power 9 या फिर चलो K लिख देते हैं भी 1 upon 4 pi epsilon not का minus इस case में क्या होगा इस case में यह इसको अपने तरफ खीच रहा है यह इसको अपने तरफ खीच रहा है right तो मुझे इसको 5 meter पे रोकने के लिए actually उल्टा फोर्स लगाना पड़ेगा उल्टा फोर्स लगाना पड़ेगा right उल्टा फोर्स लगाना पड़ेगा भई ऐसा मेरे उपर वर्क किया जाएगा अगर मैंने फोर्स लगाया तो तो work done by external force will be negative and अगर तुम यह देखो इस केस में electric force इधर है और displacement इधर है 180 हुआ लेकिन यहाँ पर work done by electric force जो है वो F electric F electric और displacement का theta 0 है एक ही direction में है यहाँ पर work done by electric force is going to be positive क्योंकि theta 0 है इस positive राइट पॉजिटिव राइट पॉजिटिव पर मेरे definition बोल रही है potential energy is work done by external force राइट तो इस केस में वेरा potential energy क्या आएगा राइट तो इस केस में वेरा potential energy आएगा negative of work done by this negative of work done by electric क्योंकि it is work done by external तो इस केस में क्या होगा negative of k q1 q1 देखो plus है 1 है और q2 जो है वो minus 5 है यह negative charge है राइट और यह 25 पाच का square यह force हो गया इन्टू पाच displacement रहे तो इस केस में प्लस आया मेरा 25 पच्चिस गया प्लस के आया इस केस में तो इस केस में मेरा minus के आया था और इस केस में प्लस के आया and a sign takes care आपको बहुत जादा धान में रखनी की जरूरत नहीं है आपको सिफ इतना रखना है it is negative of change in potential energy is negative of work done by electrostatic force ये वाला इधर भी correct आता है इधर भी correct आता है right so important statement work change in potential energy is work done by negative of work done by electrostatic force और positive of work done by external force ठीक है तो बस इस वीडियो में यही पर रुखता है thank you for watching कुछ comment से तो comment में लिखे अच्छा लगा तो share कीजेए अरू